चीन के ऊपर बना है भारत का डर, डिफेंस सेक्टर में भारत की बौछार, भारत की मिसाइलों की मांग पूरी दुनिया में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिफेंस सेक्टर में ही बात करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले एक सवाल है जिसको हम लोग कवर करते हुए आगे की तरफ बढ़ेंगे कि कैसे दुनिया से हथियार खरीदने वाला भारत बेचेगा आकाश मिसाइल। आकाश एक सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है जिसकी मारक क्षमता 25 किलोमीटर तक है। इस मिसाइल को भारतीय वायुसेना में साल 2014 में शामिल किया गया था। इसके एक साल बाद 2015 में इस मिसाइल को भारतीय थल सेना में शामिल किया गया था। रक्षा मंत्रालय के मुताबिक पिछले कुछ सालों में आयोजित हुए अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनों, डिफेंस एक्सपो और एरो इंडिया के दौरान कुछ मित्र देशों ने आकाश मिसाइल में रुचि दिखाई थी। इसके साथ ही तटीय निगरानी प्रणाली, रडार और एयर प्लेटफॉर्म में भी रुचि दिखाई जा रही है। लेकिन सवाल ये उठता है कि भारत इस मिसाइल को निर्यात करने की ओर कदम क्यों बढ़ा रहा है। आकाश एक जमीन से हवा में मार करने वाली मिसाइल है जो कि 25 किलोमीटर की दूरी पर स्थित लक्ष्य को भेदने की क्षमता रखती है। इसके साथ ही ये पंचानवे फीसदी तक भारत में निर्मित मिसाइल है जो लगभग 25 सालों में बनकर तैयार हुई है। सरकार की ओर से जारी सूचना में इस बात का जिक्र नहीं है कि सरकार किन देशों को ये मिसाइल बेचने जा रहा है। हालांकि सरकार ने यह जरूर कहा है कि आकाश मिसाइल को मित्र देशों को बेचा जाएगा। इसके साथ ही निर्यात की जाने वाली मिसाइल उस मिसाइल से भिन्न होगी जो कि भारतीय वायुसेना और भारतीय सेना के पास है। रक्षा विशेषज्ञ राहुल बेदी मानते हैं कि यह मिसाइल वियतनाम से लेकर थाईलैंड जैसे मुल्कों को बेची जा सकती है। वे कहते हैं, मोदी सरकार साल 2016 के मध्य पूर्व, दक्षिणी पूर्व एशिया और लातिन अमेरिकी देशों में आकाश और ब्रह्मोस दोनों मिसाइलों को निर्यात करने की बात कर रही है और सरकार यह मिसाइल उन देशों को बेचेगी जिनके साथ भारत के रिश्ते बेहतर है। 2016 और 2017 में भी यह मिसाइल वियतनाम को बेचे जाने की बात हो चुकी है। इस मिसाइल की रेंज 25 किलोमीटर है और यह इनकमिंग हेलीकॉप्टर, फाइटर प्लेन और कुछ मिसाइल सिस्टम को खत्म कर सकती है। रक्षा मामलों के विशेषज्ञ और सोसाइटी फॉर पॉलिसी स्टडीज के निदेशक सी उदय भास्कर मानते हैं कि आकाश मिसाइल को निर्यात करने की सहमति दिया जाना एक बड़े लक्ष्य की ओर शुरुआती कदम है। वे कहते हैं, मिसाइल निर्यात व्यापार एक जटिल क्षेत्र है, हमने पहला कदम बढ़ाया है। अब देखना यह होगा कि कितने देश भारत की आकाश मिसाइल को खरीदने के लिए तैयार होंगे, क्योंकि डिफेंस एक्सपर्ट के लिए एक बहुत ही खास तरह से स्किल सेट की जरूरत होती है और भारत ने अब तक अपनी मिसाइलों, तोपों, एयरक्राफ्ट, हेलीकॉप्टर और बंदूकों से वो स्किल सेट साबित नहीं किया है। भारत पर कई सारी पाबंदियां हैं और कुछ कमियां भी हैं। उदाहरण के लिए भारत ने इक्वाडोर को कुछ हेलीकॉप्टर बेचे थे, लेकिन हम उसकी आफ्टर सेल्स सर्विस ठीक ढंग से नहीं कर पाए और वो कॉन्ट्रैक्ट आगे नहीं बढ़ पाया। वरना अगर भारत एक अच्छे प्रोडक्ट को उस बाजार में ले जाता जहां जरूरत है और आपके खरीदार आपसे काफ़ी संतुष्ट है, तो धीरे-धीरे भारत का प्रोडक्ट पूरे दक्षिण अमेरिका में फैलना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया।
इसका मतलब यह है कि या तो आपका प्रोडक्ट ठीक नहीं है या उसकी कीमत ठीक नहीं है, या आपने 30 सालों की आफ्टर सेल्स सर्विस के लिए ज़रूरी उपकरण या इको सिस्टम नहीं बनाया है। ऐसे में इस वजह से फिलहाल जो कदम उठाया गया है उसे एक शुरुआत भर कहा जा सकता है। लेकिन भारत सरकार ने 2024 तक इंडियन वेपन एक्सपोर्ट को 5 बिलियन डॉलर तक ले जाने का लक्ष्य रखा है। वहीं दूसरी तरफ भारत डिफेंस सेक्टर में भी काफी ज्यादा मजबूत हो गया है। जैसा कि आपको पता भी होगा, चीन ने अरुणाचल प्रदेश के पास एक पूरा का पूरा गांव बसा दिया है और इस बात की पुष्टि सैटेलाइट से मिली तस्वीरों में हो जाती है। और कुछ अफवाह भी यह भी है कि भारत के 4.5 किलोमीटर के क्षेत्र में चीन ने कब्जा कर लिया है। आपको हम बता दें कि असल में भारत से बहुत ज़्यादा डरता है चीन। कभी भारत के ऊपर साइबर अटैक करता है तो कभी जमीनों पर कब्जा करता है। चीन खुलकर भारत से नहीं लड़ सकता। आपको हम बता दें कि चीन भारत से ऐसे ही नहीं डरता है, क्योंकि चीन भारत के बारे में जानता है कि भारत के पास कितनी आधुनिक आधुनिक मिसाइलें मौजूद है, जिससे चीन को भारत काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। चीन जानता है भारत के पास कई डिफेंस सिस्टम पहले से ही मौजूद थे, लेकिन अब भारत को रूस या आधुनिक एस चार सौ डिफेंस सिस्टम भी मिल चुका है। आपको हम बता दें, चीन ये बात अच्छे से जानता है कि अगर यहाँ पर भारत के ऊपर अटैक करेगा तो भारत के सपोर्ट में ही कितने ही देश निकल कर आ जाएंगे। और चीन ये बात भी जानता है कि खुद भारत इतना ज़्यादा शक्तिशाली है कि वह अच्छे से चीन को सबक सिखा सकता है। पहले बात करते हैं नाग मिसाइल की, जिसके बारे में मिलता है कि एक बार अगर इसे दाग दिया जाए तो ये खुद ही दुश्मनों को ढूंढ कर खत्म कर देती है। और आपको हम ये भी बताते चले कि इस मिसाइल को बनाने का काम डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की अगुवाई में किया गया था। डॉक्टरों ने इसके अब तक पांच वेरिएंट तैयार कर लिए हैं, जिसकी रेंज के बारे में मिलता है कि पाँच किलोमीटर से 20 किलोमीटर तक ही है। अब बात करते हैं टी नाइनटीन भीष्म टैंक की, जिसके बारे में मिलता है कि इसे रूस में बनाया गया और यह थर्ड जनरेशन का टैंक है। इसके नाम के आगे निवे इसलिए लगाया गया है क्योंकि इसको 90 के दशक में बनाया गया था। उन्नीस सौ बानवे में यह दुनिया के सामने आया था और इसकी खासियत यह है कि इसका निशाना कभी भी खाली नहीं जाता। इस टैंक के अंदर कुछ ऐसी खासियतें पाई जाती हैं जो कि इसको हर मामले में बचा सकती है। आसान भाषा में कहे तो इस टैंक के अंदर अपने आप को बचाने के लिए एक सुरक्षा कवच लगा हुआ होता है। आपको बता दें, इसके अंदर थर्मल इमेजिंग कैमरा भी लगा हुआ है जो दुश्मनों को 6 किलोमीटर दूर से आसानी से देख लेता है। और इसके अंदर ऑटोमेटिक लोडर लगे हुए हैं जो कि मिसाइलों को ऑटोमेटिक लोड करते रहते हैं। अब हम लोग बात करते हैं पिनाका एम एल आर एस की, जिसके बारे में मिलता है कि पिनाका असल में एक मल्टी बैरल रॉकेट है जिसको डीआरडीओ द्वारा बनाया गया है। इससे पहले भारत रॉकेट लॉन्च करने के लिए रूस के भेजे हुए सिस्टम का इस्तेमाल करता था। आपको हम बता दें कि पिनाका वही सिस्टम है जिसे 1999 की कारगिल युद्ध में इस्तेमाल किया गया। आपको बता दें कि पिनाका की एक बैटरी में छह लॉन्च व्हीकल होते हैं जिसकी मदद से एक किलोमीटर के पूरे क्षेत्र को तबाह किया जा सकता है। इसके बारे में मिलता है कि यह चवालीस सेकेंड में बारह रॉकेट आसानी से दाग सकता है।
आपको हम बता दें, यह मिसाइल का नाम भगवान शिव के धनुष पिनाका के ऊपर रखा गया है, जिससे आप इसकी ताकत का अंदाजा लगा सकते हैं। आपको हम बता दें, भारतीय सेना के पास इसके दो वेरिएंट मौजूद है। पहला है मार्क वन और दूसरा है मार्क टू, जिसमें से मार्क वन की रेंज 40 किलोमीटर और मार्क टू की रेंज 75 किलोमीटर की है। बात करते हैं आईएनएस चक्र की, जिसके बारे में मिलता है कि यह एक ऐसी सबमरीन है जो न्यूक्लियर अटैक करने में सक्षम है। आपको हम बता दें, इसे भारतीय सेना ने रूस से लीज पर लिया है। इसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि यह दुश्मनों को संभलने तक का मौका नहीं देता है। यह दुश्मनों के अड्डों पर लगातार हमला कर सकता है और इस सबमरीन के बारे में मिलता है कि यह 40 से 45 दिन तक पानी के नीचे आराम से रह सकती है और इसका वजन 8000 टन का है। इतने वजन के होने के बावजूद भी इसकी स्पीड 35 नॉट की होती है और इस सबमरीन के अंदर आसानी से 100 लोग आ जा सकते हैं। अब बात करते हैं सुखोई 30 एमके की, जिसके बारे में मिलता है कि बालाकोट एयर स्ट्राइक के बाद भारतीय सेना को भी लगने लगा था कि अब उन्हें एक आधुनिक फाइटर जेट की जरूरत है। इसी को देखते हुए भारत ने राफेल और सुखोई 30 को अपनी सेना में शामिल किया। कुछ विशेषज्ञों का मानना है कि अगर ये दोनों विमान एक साथ किसी दुश्मन के ऊपर अटैक करते हैं तो फिर दुश्मन का बच पाना लगभग इम्पॉसिबल हो जाएगा, क्योंकि किसी भी दुश्मन के पास इसका तोड़ नहीं होगा। इसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि यह उड़ान के दौरान ही फ्यूल भर सकता है और इसके अंदर दो इंजन लगे हुए हैं। अगर एक इंजन में कोई दिक्कत आ जाती है तो दूसरे इंजन से इसको आसानी से लैंड कराया जा सकता है। आज के समय में भारत के पास 200 से ज़्यादा सुखोई 30 मौजूद है और इसको अमेरिका के एफ सोलह से बेहतर माना जाता है। आपको भारत का सबसे आधुनिक डिफेंस सिस्टम कौन सा लगता है, आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं।